हेलो गाइज, मैं डॉक्टर आभार अग्रवाल, राज के सनात को उत्तर महाविद्याले स्यालने अलमुडा से, आज हम रुख जिस टॉपिक पर चर्चा करेंगे, वो है बहुराश्ट्रे निगम या मल्टी नेशनल कॉर्पोरेशन्स, मल्टी नेशनल कॉर्पोरेशन्स क्या है, मल्टी नेशनल में दो शब्दों से मिलकर बना है, मल्टी और मल्टी का अर्थ है मैनी, यानि कि बहुत सारे नेशनल माने राष्ट, अथा जो कम्पनिया बहुत एक से अधिक राष्ट्रों में कारे करती हैं, या उत्वादन का कार कोको कोला कॉर्पोरेशन इसका हैड़्ट कहा है USA में लेकिन इसकी जो ब्रांचे वह सारे देशों में फैली हुई है जो वित्रन का कारे करती है या उनके प्रोडक्ट बनाती है और टेक्णोलोजी से जो USA अपना वो देता है वो टेक्नोलोजी उनकी अपनी है सब्सक्राइबगे का Genau कि इसे कहते हैं लिटत落बनाने के धिर है गा सब्सक्राइब इसे कहते हैं पह निशोग्तारी पूर्परेशनर को अन्य छ Bobby हें आध मुण partirइवाया इसे कहते हैं। किसी को भी किसी के भी नाम के साथ विदी कोई क्षियन आता है तो आपके आंसर यही होंगे जो बहुराश्ट्री निगंत के अंतरगत बढ़ाया जा रहा है ठीक है मर्टी नेशल कॉर्पोरेशन की जो डेफिनीशन देगी थी 1973 के फॉरें एक्षेंज रेगुलेशन एक्ट में जिसे हम फेमा और एक्षेंज मैंजमेंट भी कहते हैं इसके अंदर कहा गया था कि एक कोई कंपनी यदि बहुत सारे देशों में अलग-अलग देशों में अपन आपकी इंडियान कंपनी उसने कई देशों में अपनी फ्रेंचाइजी खोली माली कोई श्री रंगा में खोल दी पारकिस्तान में कर दी और एक भूटान में कर दी और कहा कि अगर वहां पे लेवर चीप है तो जो चीज वहां पे बनाने के लिए सस्ती आप वहां से एक प्रोड़क्ट हो सारका सारा का लोट्री में बनता है você उसके जो सेर्स डिस्टिबिशन जो चैनल से वह अलग अलग कंपणियों में जैसे इस समय आप ओनलाइन शॉपिंग करते हैं अब आपकी फ्लिप कार्ट यह सब और यह वेबसाइट और करते हैं और जो उनका फ्रेंचाइज है अमारे कंट्री में होगा जो डिस्टिबिटर वहां पर उसके पास और जाता है वो समय पेह तरके हमारे यहां पहुंचा देते हैं तो यह होता है मल्टी नेशनल कॉर्परेशन का कारे करने का तरीका और इनका पैमाना अब आईए इनकी जो यह ग्लोबल इंटरप्राइजेज हैं इनके फीचर्स क्या हैं एक तो यह है कि जाइंट साइस के इनका साइस बहुत बढ़ा होता है जाइन राक्षाज होते हैं दानव सावान इंसान के तला में बहुत बड़े होते यह इनका भी जो size है size का earth है कि जितना जो इनकी जो production करते है बहुत जादा है और इनके financial resources बहुत ही ज्यादा है इसलिए इनको हम कहते हैं जाइंट साइज जो हमारे देश की किसी एक कंपनी के पास नहीं जितने होते हैं उतना उसके कई कई गुना ट्रिलियन डॉलर्स में इनके पास पैसा होता तभी तो यह अलग-अलग डेशों में अपनी कंपनियां फैलाएं हुए होते हैं कभी कभी तो कहा जाता है कि इनका जो कैपिटल बेस है कितने ही देशों की जो GDP उससे भी कहीं जादा है यह भी होता है कि कहीं मर्टी नेशनल को अपने देश में काम करने दिया तो कहीं ऐसा नहीं हो कि वह पुरे-पुरे देश की संप्रुपता के लिए खत्रा बन जाए है इसलिए बहुत ज़्यादा precautions के साथ इन लोग को invite किया जाता है अपने देश में काम करने के लिए, इसी को हम कहते हैं foreign direct investment, कभी company को direct production के लिए invite करते हैं, कभी उनको sales के लिए जगह देते हैं, जैसे retail sector को खोलना होता है, तो इस तरह से वोगों अपना market expand करते हैं, ठीक है, और यह जो multinational companies हैं, इनका एक, यह एक host country होता है, जो main country होता है, जिस apparent country कहते हैं, उसके वादी अनेक देशों में अपनी इस तरह से इनकी शाखाएं फैल होती हैं, ठीक है, जिनने इनकी subsidiary कहा जाता है, तो यह इनका कारी करने का तरीका, इनके जो professionals होते हों, बहुत हाई, हाई इसके लोग होते हैं, क्योंकि एक साथ इनको बहुत जादा बड़े पैमाने पर, बड़े scale पर production process को operate करना होता है, उसे sales करना होता है, और human resource manage करना होता है, सारी bookkeeping करनी होती है, तो इसके लिए इनके जो professionals होते हैं, बहुत ही highly qualified होते हैं, वो उस देश के भी हो सकते हैं, जि employment opportunities बहुत बढ़ती हैं, इनके market बहुत large होते हैं, क्योंकि यह ऐसा नहीं कि जो host country है, वो अपने ही देश में अपने माल को बेचेगा, यह multi-national यानि कि बहुराष्ट्री है, जो सभाव है, जो बहुराष्ट्री नेचर उसका अर्थी है, यह कि उत्पादन भी विविन boundaries of their own nation, ठीक है, तो यह था आपका, इनकी जो features हैं, वो यह थे, आप आईए इनकी कुछ merits को देखते हैं, employment opportunities, जब भी multinational companies, जिसको अगर हम कहें कि, अगर हम इसे foreign direct investment कहें, तो इसे कहना गलत नहीं होगा, जब हम किसी बहुराष्ट्री निगम को अपने देश में काम करने के लिए invite करते हैं, क्योंकि ऐसे ही तो वो नहीं यहां तक देशों के बीच में करार होता है, समझाता होता है, तो जब वो यहां पर आएंगे, काम करेंगे, तो सारा का सारा manpower उनके देश का दोटके यहां नहीं जाएगा, हमारे यहां के देश के जो highly skilled लोग हैं, उनके नए नए तरीके किसी भी कारिक को उत्पादन करने के नवी नुतम तरीकों को अपनाते हैं, ठीक है, जैसे अब advanced technology क्या हुई, जैसे आप पहले मिट्टी के चूले पर खाना बना रहे थे, फिर technology आई, क्या stop पर खाना बनने लगा, stop के बहुत सारी variety आई, कभी बत्ती वाल गैस जूले पर बड़े पर काम करने लगे, फिर cooktop आ गया, फिर microwave आ गया, फिर उसी में आपने चिमनी पर काम करना शुरू करना, तो किसके तहत हुआ जब हमने technology को apply किया, हमेशा हमने कारिकरने की नई नई पद्दतियों को अपनाया, और जो consumers हैं उनके लिए उस product को apply करन और वो product जो कारी करता है, उसको कारी करने को आसान मनाना, तो यह लोग बहुत ही advanced technology का use करते हैं, ठीक है, जैसे कोई teacher है, आपको एक बस, कोई कुछ लोग होते हैं, खाली एक लक्षमी top 10 आया, उसी इसे पढ़ाते रहते हैं 23 साल तक, है, इसका वाल है, खाना पूर्ती करन की भी जानकारियां घटे करते हैं, वहां के publications को पढ़ते हैं, कुछ होते हैं, और आपको computer के माध्यम से पढ़ाते हैं, projector के माध्यम से पढ़ाते हैं, कुछ आपके अंदर भी बहुत ज्यादा input addition करते हैं, तो यह सब क्या है technology, तो कौन सा ज्यादा service rate होगा, जो जितनी high advanced technology का use कर रहा है, और अपने बच्चों को सिखा पा रहा है, और उनको दे पा रहा है, तो वही तो अच्छा teacher होगा, उसकी जगे-जगे demand होगी, वह जहां भी apply करेगा, वहां चला जाएगा, या अगर ऐसे minimum होते हो, कहीं भी पढ़ाने जा सकता है, तो यह होता है advanced technology, जिसके through आपका market expand करता है, export promotion, जब भी foreign direct investment या multinational companies को invite करते हैं, इनके उपर हम कुछ थोड़े से restrictions इस रूप में लगा जाते हैं, कि भही आप जितना production करेंगे, उसका इतना percent आपको export करना है, ठीक है, जैसे अब भी कि जो हमारे capital goods में जो भी FTA था, उसमें पहले था कि वह जितना capital goods produce करेंगे, उसका 90% उनको export करना है, 10% के लिए उनका यहां का market था, local market में बेचेंगे, आप उसको relax करके 75 and 25 किया गया है, अर्था कि 75% उनको export करना है, बाकि 25% वो local market में save कर सकते हैं, ठीक है, तो इस तरह से क्या होता है, हमारे पास विदेशी मुद्रा आती, जिससे हम जो और आयात करते हैं अपने देश के लिए उसका भुद्दान करने में आसानी रहती है, growth of domestic forms, जब इस तरह की बड़े जाइन कंपनियां हमारे निवेश करती हैं, और पादन की प्रक्रिया करती हैं, तो बहुत सारी जो अपने कार हैं, छोटे मोटे उसको वो outsource करते हैं, इसको domestic forms को, ठीक है, मालने जो उनको अपने websites बनवाने हैं, या कोई छोटा मोटा product बनवाना है, तो उन्होंने अपनी Indian form को का कि आप इतने माल के supply करती हैं, या अपना जो सारा accountancy work है, वो दे दिया कि ये सब करवा कर आप भेजिए, तो ये क्या इस से कह तो जो हमारी जो domestic का घरेलू फर्में, उनको भी विस्तार होता है, उनको भी opportunities बिलती है, ठीक है, foreign exchange, विदेशों से फिर जब export promotion है, तो विदेशी मुद्रा का भी आता है, foreign exchange, goods and services का भी होता है, पुझी का आवागमान होता है, टेक्नलोजी का हस्तान अंतरन होता है, ये सारी इनकी merits के अंतर अगर खा जाता है, ठीक है, अब इनकी कुछ limitations भी है, यानि कि मतलब कुछ मामलों में इनका ना होना भी अच्छा माना जाता है, क्योंकि ये लोग इतनी ज़्यादा advanced technology का use करते हैं, जिसमें बहुत सारी चीज़ें भी है, जैसे आप इसको मैंने एक example ले लिया है, कि जैसे Facebook है वाली, ये social side है, ये क्या है, एक तरह से Facebook क्या है, आपका chit chat का जरिया भी है, आपका advertisement का advertising कितनी sharp इसके through हो रही है, आप देखते हैं, जैसे आप Facebook hold के well through, पहले तो आप केवल बातचीत का माध्यम था और अपनी data transfer का था, आप हमेशा देखते हैं कि जो चीज़ें में पता नहीं थी, या बाजार में जाओ, हमें पता नहीं है, यहां पर भई काशिकों के बार के बार के नहीं चीज़ नहीं आई, तो हमें नहीं देखती थी, अब उसके लिए कोई Delhi जा रहा है, कोई Bombay जा रहा है, तो सब के पास कितने means होते नहीं है, कि वहीं चले जाएं, सब्सक्राइब के लिए, तो Facebook क्या है, एक advertisement का बहुत ही सशक्त माध्यम है, Amazon क्या है, यह आपकी online shopping company है, Twitter, Google, यह सब search engine, इनके माध्यम से हम लोग कितना ज्यादा इस समय international world के connection में आ गया है, और एक click पे आपको पूरे product घर बैठे चाहे, और वो भी without any time limitation, यह नहीं कि आप आपको market जा रहा है, बैठे केसी भी समय खोलो, आपको सारी चीज़ा पता चलनी ही, जिसका exposure अभी तक हमें मिल रही नहीं था, लेकिन इनके साथ क्या होता है, हम online shopping करते हैं, हमारे internet banking का account होता है, हमारे ATM के numbers, सब इसमें feed करते हैं, तो इसमें dark net agency है, जो इतना cyber crime हो रहा है, हम उसके खत्रे में चंगमर में फंसते चले आते हैं, पता ही नहीं चलेगा कि आपका data, आपका account साफ हो गया, या कुछ हो गया, तो इस तरह की threats के में जो जाल है, जो network के वो बहुत तेजी से खेल जाता है, तो थोड़ा इनके साथ, और चुकि ये MNCs हैं बिना online work के, online advertising, online payment के विना ये बहुत जादा, आज की तारिफ उत्रा विस्तार नहीं हो पाएगा, तो इनको इन माध्यमों को choose करना पड़ता है, जिसके साथ ये खत्रे साथ में cyber hacker, जैसी खत्रे हमारे पास आ रहे हैं, जिसके विशे में मैंने आपको सबसे पहला lecture इस पर यहीं दिया था, तो वो इनी सबसे जुड़ा हुआ है, अब दूसरा कहा है कि इनके साथ इनकी संस्कृति आती, जिसे माली जो फूडिंग इंडस्री है, हम लोग पहले एक जवाना था, ये मैड़नल वगेरा सब विदेशी कंपनिया हमारे आएं, इन्होंने अपने अपने जो खाने के तर लोग खारे सुनना ही नहीं था, यहीं सारी चीजे बिखने लगी, अब आप लोग अपनी टिक्की और पगोडी भूल के जिसको देखो बच्चों को क्या है, बच्चे हमेशा अपने आपको जो भी सुपीरियर, जो फैशन है, जो उस समय का करेंट है, उस से बहुत जल्द आइडेंटिफाई करते हैं, उनको तो कोई मतलब नहीं कि किस चीज में न्यूटिशन है, किस में नहीं है, जो चीज ने लबो लुआ वाली, सज्जा वाली दिखाई देगी और जो उनके फ्रेंड्स खा रहे हैं, उससे खाना वो शुरू कर देंगे, तो इस तरह से हम लो मसलिन डेते, देखते, देखते हैं वो अभ्यास्त हो जाते हैं, फिर लो हुष अपने ही जीवन में उसे एडाप्ट करने लिगते हैं और अपनी संस्क्रितिवस से दूर जाने लगते हैं, क्योंकि अभ आपको कोई भी कहेगा, ऐसे क्यों करने भास हो जो तो आप TV ए clinician का तो बहुत रिशी मुनी है जो कर पाते हैं सामाने लोगों की तो बाहर की बहात है तो इनके थू जो है ना बहुत ज्यादा एक तरह से ना कंजम्शन की प्रविर्थी बहुत ज्यादा लोगों में बढ़ती चली जाती है ठीक है वर्क फॉर्स अर्फ इंट्रेस्ट यह जो लोग देश्वी देशों में काम करने आ रहे हैं यह आपके उत्थान के लिए नहीं करने राते हैं आपका उत्थान उसमें हो जाए इंडिरेक्ली वह एक अलग बात है लेकिन इनका प्राइम मोटीव होता है कि अपने कि इनके देश का नाम फैलता रहता है इनका अपना तो है यह लेकिन हमको लगता है अच्छा भी यूके की कंपनी है वहां की कंपनी तो वह देश उतने ही आर्थी ग्रूप तो शक्तिशाली होता जाता है न कि जो भी प्रॉफिट गया वहां के जीडीपी का पार्ट हो गया तो वहां का जीडीपी एक्स्पेंट होता रहता है अब और एक्स्प्लाइटेशन यह कंपनी एक्स्प्लाइटेशन भी कर सकती है क्योंकि इनका काम क्या है यह चोटी-चोटी फर्मों को के साथ माली जिए मर्ज होगी किसी दूसरे देश की है उनको अपने में मिला लिया अब यह क्या होगे कुछ ओलिगो यह लोग जो परफेक्क कॉम्पीशन मोनोपॉलिस्टिक कॉम्पीशन के बास सीधे सीधे ओलिगोपॉली क्रियेट कर देते हैं अब कुछी लोग मार्केट में रह जाते हैं और यह लार्जर मार्केट का बहुत बड़ा शेयर यूज उसके बाद क्या होते हैं कुछ प्राइस करने शरू कर देंगे तो और शेयरे इसलिगा काम कर रहा है उनके लिए वह कह सकते हैं कि यह आप लेवर लॉज के रिश्मेंटल करें हैं कि नहीं तो रहुगे अपने इतने लेवर नहीं रखेंगे नेपनी अप्नी टेकनी कर तो इस तरह से labor का भी exploitation होगा, long term consumer का भी हो सकता है, यह depend करेगा कि जिस country में वो काम कर रहा है, उसकी negotiating power कितनी है, ठीक है, low risk and high profitability, ये लोग उनहीं तरह के product में आना पसंद करते हैं, जहां पर risk factors कम हो और profit बहुत जल्दी आ जाएं बिना time gap के, ठीक है, तो जैसे ये लोग retail sector मे जाना बहुत पसंद करते हैं, retail industry, ये सवाज है, ये fast moving consumer goods में, तो वहां पर फटा एक साल के अंदर सारे रिटल, उसमें ये जिसमें gestation period हाई होगा, जिसमें परिपकता अवधी project की जादा है, उसमें ये लोग कम आते हैं और उसको जादा पसंद करते हैं, low risk and high profitable ventures में, reasons for the growth of multinational corporations, reasons क्या है कि क्यों ये लोग इतने आगे बढ़ते जा रहे हैं, एक तो ये है कि इनकी जो, जो इनका expansion of market territory, जब से हम globalization के पीछे का motive ही यही था, कि सारे market integrate हो जाएं, विविन में देशों के market एक हो जाएं और उन पर बहुत ज़्यादा जो वस्तूर सेवाओं का जो movement है, उस पर control बहुत ज़्यादा ना रहें, और operation का area बहुत ज़्यादा huge हो जाएं, तो जितना आपका operation का area huge होता जाएगा, operation मतलब कार करने का जो area है, अपने गाओं से फिर शहर, शहर से metropolitan metropolitan से transnational पर आप पहुच जाते हैं, तो जितना ज़्यादा आपकी activities wide होती जाएंगी, उतना ही उतना आपका जो आपकी economic power बढ़ती जाएगी, उतना ही पावर बढ़ती जाएगी, तो आप जाहिर सी बात है, और अपना विस्तार कर सकते ह कि इन देशों के पास बहुत trillion dollars में पैसा होता है, और ये लोग उतना ही invest करते हैं, तो इनकी credit rating है वो बहुत high होती है, जितनी आपकी credit rating high है, तो उतना ही इनको जो external capital market है, जो विदेशी मद्रा से संबंदित बाजार है, उसमें उनको बहुत ज्यादा आसान शर्तों पे globalization of high level of fund को ये बहुत ज्यादा राशी का investment है और returning है, तो इससे जो इनकी financial superiority है, वो बहुत बहुत जादा होती है, ठीक है, कि जिसके कारण इनका जो growth है, वो उसके future prospects बहुत high होते हैं, सपोस करिये माली जे एक student गरीब है, lower middle class का एक बहुत ही, किसी ML का बेटा है वही या, त अब हम एक गरीब बच्चे को दो विचारा एक writer की माली जो उसने किताबे खरीद भी नहीं, तो किसी तरह बस उनी से पड़ेगा, और जो अमीर बाप का बेटा है, वो पता चले कई-कई writers की book ले, उसको मिल गई, writers की book मिल गई, उनके पापा की reputation बहुत high है, तो उनको घर म में भी tuition मिल जाएगा, coaching मिल जाएगी, क्योंकि वो बहुत ज्यादा payment कर सकते है, utilization of high level of funds, और अपने आग उसके घर पे एक एक writer की बहुत सारी books है, sorry, एक एक topic पे कई books है, computer भी है, उसके पास, उसके पढ़ रहा है, उसके पास projector भी है, पढ़ने के भी बहुत नायार तरीके है, वो technology का भी बहुत इस्तेमाल कर सकता है, तो इस तरह से फर्क आया, तो उस वेच्चे ने जिसने इतने high level पर भढ़ाई करी है, तो उसके भविश में employment के जो अवसर है, वो कहीं ज़्यादा bright होंगे, superior होंगे, तो जाहर सी बात है, तो financial superiority जो होती है, तो उससे आगे से higher, उसी, जिसमें उस तरह की qualification चाहिए, तो आपको जल्दी से आपका appointment हो जाएगा, तो आपके विस्तार के, जो prospect से वो ज़्यादा high होए, तो वहीं चीज का corporation के साथ भी हो गई, एक domestic firm हो गई, एक multinational firm होगी, तो multinational का growth जो है, वो बहुत शार्क होगा, क्योंकि उनके पा दूसरी बात, इनकी market superiority, financial भी है, अपने prospects भी है, दूसरी, इनकी marketing strategies बहुत है, एक तो पहला ही अपने brand name के तहत काम करती है, product मालने के एक ही तरह का product कही लोग बना रहे हैं, तो इनका brand name होगा, ये हमारा product है, brand name जैसे monte corlo के नाम से shirtless भीखते ही भीखते हैं, तो well-reputed brands है, आपकी, कभी आप LG के लिए बहुत खरीते हैं, लोग LG के products बहुत हैं, कभी Samsung बहुत हाई, और ये क्या brand name, cocopola क्या brand name, Nestle क्या है brand name, तो ये brand name बिखते हैं, इनके नाम से products बिखते हैं, तो आप brand name चड़हें कैसे, आम जनता है के मुहों पर, इसके लिए जो इनकी ये जो sales promotion के जो techniques हैं, क्या advertisement, तो है ही है, TV के दवारा, अखवारों के दवारा, internet पे आपकी websites हैं, आपकी websites खोली हैं, आपके सामने हैं, हाजिर है पूरी information, आप YouTube देख रहे हैं, आपने कोई भी Manoranjan का program देखिए, साइड में आपके इनका advertisement आते रहते हैं, और फिर केवल advertisement तक ही नह भुगतान के, delivery के, तो यह सब क्या sales promotion techniques कहलाती है, तो इनका जो market information system है, ना केवल consumers के लिए, बलकि जो इनका सामान खरीद के, फिर resell करते हैं, उनके लिए भी बहुती आसान होता है, यानि कि आपको market पैसा दे दिया, आपको time period दे दिया कि इतने समय के बाद भुगतान कर दिजेगा, ठीक है, selling strategies होती है, product की quality बहुत हाई होती है, और technologically advanced होती है, जैसे माली जी कपड़ा है, cotton का कपड़ा है, वो आपका Indian है, अब आप उसकी maintenance कितनी होती है, आप उसे खरी लाते है, आपको गर्मी लो सुकून तो बहुत देता है, आप color लगाओ, प्रेस कराओ, वही चीज़ जी टेक्नोलोजीकल, उसमें technology हो, है, इस तरीका research and development किया जाए, कि कैसे cotton वाले कपड़े का feel भी है, आप भी भी लो, maintain ना करना पड़े, धो अप्रेस करो पहन के, चल दो, तो ये क्या कहला थी, technological advancement, ठीक है, फिर ये लोग new, हमेशा अलग-अलग देशों में, वहां के customer को पहले identify करते हैं कि customer चाहता क्या है, फिर उसी तरह के product को design करके, बना कर अपना base है, तो ये जब इतना कब होगा, जब उनके पास खुब पैसा होगा, technology होगी, skills होगी, ठीक है, experience हो, जैसे माली जे कोई teacher आजाए, वो हमेशा नए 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 तरीके से आपको पढ quality को पहचाना जाए, और उसको तदनुसार profit भी होना चाहिए, ये नहीं है कि वो बिचारा मेहनत करे जाए, जैसे महीं multinational अगर इतनी मेहनत कर रहे हैं, तो उतना ही उनका माल भिकता है, उनको product मिलता है, उनको profit भी होता है, और वो grow करती है, अब अगर आप सब को एक ही scale प आप सोच नहीं सकते हैं, उस चीज को बनाने की वो कर लेते हैं, ये, आहां, marketing superiority और उस product में हम अपने बावारामदेव जी का भी नाम देना चाहिए, जो आप आज एक महुराष्ट्री company बन गया है, ठीक है, एक brand name बन गया है, बावारामदेवी, क्योंकि इनकी जो information system, इनक बहुत, वाइड और विविड रखे, और जिस तरह से इनना ने टीवी पर योगा का प्रसार किया, उससे लोग पहले इनके नाम से identify हुए, फिर इनके products को लोगोंने, उसकी, मतलब, technology क्या, उसकी quality के कारण, लोगोंने accept करना, और ये आज एक international brand name बन चुका है, ठीक है, जै जैसे दवाओं में home के उसमें, जैसे जो हमारी consumer durables है, उसमें technology चाहिए और जो हमारी eatables है, जिसको body के अंदर लेते हैं, उसमें हमें क्या चाहिए, नेचरोलोजी, जितना वो nature के निकट होता है, उतना ज़्यादा market उसका expand होता है, टेक्नोलोजी का superiority, बाई, टेक्नोलोज एक होता है, एक होता है, आटा आटा आपने हाथ से गूंदा, ठीक है, और एक होता है, आटा आटा आपने food processor में डाला जिसमें कहीं में आपकी finger touch नहीं करती है, आपकी धुला हुआ बढ़ताने सामाने, उसमें के अंदर आटा गुंद गया, तो यह क्या technological superiority, इसमें क्या है टाइम तो बची रहा है, और काम बहुत ज़्यादा मात्रा में, और एक जसी quality का हुआ, कम समय में हुआ, प्लस हाईजीन लेवल बहुत है, जब आप खाते हो तो आपको यही तो लगता है, पता नहीं उसके नेल्स कैसे होंगे, पता नहीं हो खाना बनाते हैं, बनाते हैं और कुछ ना छूदे जिससे ना संक्रमण का खत्रा रहता है, तो यह इनकी टेक्नोलोजिकल सुपीरियोटी तो इनका हर काम बहुती फाइन और बहुती नीट और बहुती इंपॉट ओरियेंटेट होता है, एक होता है, हैंड से काम करना है, एक उस से, अब डेवलोपिंग करने के लिए पैसा नहीं है, हमारे पास capital equipment उस तरीके के नहीं होती है, तो हम उनसे कहते हैं, आप हमारे यहां आकर यह समान बनाएए, जिससे क्या होता है, हमें इंपोर्ट करने के लिए जो foreign exchange है उसके जरूद नहीं होती हमारे यांके लोगों को रोजगार भी मिल जाता ह और हम उनकी technology से भी निवनाधिक मात्रा में अवगत होते रहते हैं, developing countries के पास उस तरह की knowledge भी नहीं होती है, कि उस तरह का product बना पाएं, क्योंकि हो सकता हमारा product बनने के बाद भारी हो, carry करने में problem हो, या उतनी durability ना हो, वगयरा वगयरा, तो यहीं पर तो knowledge, पैसा और technology, त इस तरह के होने चाहिए, ठीक है, lack of industrialization हमारे अध्योगी करन उतना नहीं है, इस वज़े से भी हमें इन लोगों को बुलाना पड़ता है, क्योंकि हमारे पास माल लीजे, capital और labor है, लेकिन हमें उतनी knowledge ही नहीं कि मैं इसे कैसे employ करें, या हमारा labor ही इतना skill नहीं कि उस तरह क काम को कर सके, जैसे आपको घर पर ही, आपको servants रखने होते हैं, ठीक हो लोग आतो जाते हैं, उनको एक एक चीज़ बताइए, ऐसे करो, ऐसे करो, ऐसे करो, ऐसे करो, जब तो वो ट्रेंड लों के छोड़ कर चल देगे, तो कोई भी इस तरह की सुनता है, हर जिगे नहीं कि कि हमको trained manpower मिले, जो हमारे काम को effectively कर ले और हमारे समय बचे, क्योंकि पैसा तो उतना ही खर्च हो रहा है, लेकिन उनसे जो output मिलता है, वो उतना नहीं होता है, तो यहीं फर्क है trained और untrained में, और domestic और multinational है, वे इनके product बहुत ही highly innovative, वो हमेशा नए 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 changes करते रहते, कि इस आधार पर changes करते हैं, उनका research, development department बहुत हाई होता है, प्लस research and development के लिए, किस के लिए, consumer के लिए products बना रहे हैं, तो हमेशे KYC उनका बहुत strong है, know your customer, customer से feedback लेना, customer survey करना, वो आकर क्या चाहता है, customer के दिमान में क्या घूम रहा है, आप पहले जाडू लगाते थे, इन्नोवेशन कर दिया, within the vacuum cleaner, अब उसके साथ इतने parts हैं, ये लगाई है, वो लगाई है, दूसरा इन्नोवेशन हो, जी भाई, एक है, एक सीदी सी स्ट्रीक लो, और यह ऐसे जाडू लगाते हो, दिखती भी जाए, दूल आरी, उसके उपर और इन्नोवेशन, पोच्छे रॉपलाज हो आगए, जी इन्स आगई, हैं, उसमें भी कितने comfortable, stretchable चाहिए, जैसे better, smart के smart, maintenance की, कम maintenance, और पहने में आराम दायक हैं, काम करने में घर में सुझदा होती, पहले वई साड़ी, लहेंगा, और शनवाल कुर्टे के लागा कुछ चलता ही नहीं न, इसी तरह से consumer Durables में हैं, मशीनों में, कितना है, घर के कामकाज के तरीकों के लिए, छोटी-छोटी कितनी चीज़ें आ गई हैं, चोपर, प्रोसेसर, मिक्सी, हैं, और आपके नहीं नहीं है, वो फ्रायर, यह सब क्या है, innovation, product, innovation according to the consumer's needs, फिर इनकी international image होती, इसी लिए तो image होती, image किसी की कैसे बनती ही, आपकी quality के कारण, आपकी durability के कारण, आपकी convenience के कारण, इसलिए उनकी हर विविन देशों में, इनकी product की demand होती है, कैसे होती, consumer बार्वर, वही समान मागने आ रहा है, वही समान मागने आ रहा है, तो seller को क्या चाहिएगी, हमने तो वही चाहिए ना, जो consumer माग जाते हैं, तो इस तरह से इनका market बढ़ता जाता है, इनकी image strong होती है और ये, और giant से भी बढ़कर giant होते जाते हैं, तो ये था आपका multinational corporation, इसके साथ ये है, आप कुछ इनकी जो multinational company हैं, आप इसे Wikipedia में, मेरे पास समय time नहीं है, देख लीजेगा कि कौन-कौन सी foreign company है, कौन कौन सी Indian multinational है, कौन-कौन सी foreign multinational company है, और उनका कितना कितना इसनमें invest, किसके जेश में मत करेगा, total उनका कितना investment है, तो इससे आपको company का size पता चाह जाएगा, ठीक है, that's all, I hope कि आपने इस lecture को enjoy किया होगा.